हेलो गाइज, तो आपको फिर से welcome है मेरे यूट्यूब के नए वीडियो में और मेरे चैनल में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि <clears throat> जो GD constable का जो फॉर्म निकला उसको आप कैसे फिलअप कर सकते हैं। बहुत स्टूडेंट को ये प्रॉब्लम होता है कि वो मतलब साइज जो होता है फ़ोटो का वो नहीं मैच कर पाते हैं या फिर जो भी प्रॉब्लम होता है, आप इस वीडियो को देख के सीख सकते हैं कि आपको कैसे फॉर्म फिलअप करना है और आप आराम से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो आप ये मोबाइल से भी कर सकते हैं और डेस्कटॉप से भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको कंप्यूटर से बता रहा हूँ, डेस्कटॉप लैपटॉप जो भी है, तो मैं आपको यहाँ पे लैपटॉप से बता रहा हूँ। आपको अगर मोबाइल से सीखना है तो मैं मोबाइल के लिए भी अपलोड कर दूँगा, या इसी वीडियो में मैं आपको छोटा सा डेमो दे दूँगा कि आप कैसे कर सकते हैं मोबाइल से। तो आपको यहाँ पे गूगल क्रोम को खोल लेना है। गूगल क्रोम को जैसे आप खोलेंगे उसके बाद आपको कोई बहुत सारे वेबसाइट होते हैं, मैं सरकारी रिजल्ट को प्रेफर करता हूँ, तो आपको सरकारी रिजल्ट में चल जाना है। उसके बाद ये जो लेटेस्ट जॉब का सेक्शन होता है इसमें आपको देखना है आप जो पोस्ट के लिए मतलब आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं SSC GD constable का यहाँ दिख रहा है। उसके बाद आपको इसका डिटेल पढ़ लेना है कि लास्ट डेट कब तक का है, ये सारा चीज़ पढ़ लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ये करना है कि मिनिमम एज आपका कितना है और मैक्सिमम एज कितना है, ये चीज़ यहाँ से आपको वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद जैसे ये चीज़ आपका वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद आप जिस भी मतलब फोर्स के लिए अप्लाई कर रहे होंगे तो यहाँ पे सारा सीट दिए हुए हैं, तो आप उसको बढ़िया से देख लें, क्योंकि आपको शायद अगर प्रेफरेंस मांगेगा पोस्ट का तो आपको यहीं से देख के आगे फॉर्म में डालना है। तो ये चीज़ आप बढ़िया से पढ़ लें और जो भी डिटेल है ये आपको अच्छे से रीड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई में क्लिक here में दबाना है। उसके बाद अगर आप <clears throat> पहले से अगर रजिस्टर्ड है <clears throat> SSC के वेबसाइट में <clears throat> तो सिंपली आपको यहाँ पे आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के आगे बढ़ जाना है। <clears throat> अगर आप नहीं रजिस्टर है तो आपको यहाँ पे न्यू यूजर या रजिस्टर now पे क्लिक करना है। यहाँ पे मैं आपको रजिस्टर करके नहीं दिखाने वाला हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड है मेरा, तो मैं अभी कर नहीं सकता, मेरे पास ऐसा कोई मोबाइल नहीं है। तो बस मैं यहाँ आपको डेमो दे देता हूँ कैसे करना है। यहाँ पे आपको येस करना है, यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर, यहाँ फिर से आधार कार्ड नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है जो भी आपका मैट्रिक सर्टिफिकेट में हो, यहाँ फिर से आपको मैट्रिक सर्टिफिकेट वाला नाम डालना है। अगर आपने कभी नाम चेंज करवाया है तो आपको यहाँ पे येस करना है और जो नाम क्या चेंज करवाया है वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। यहाँ पे फादर नेम, फिर से फादर नेम वेरीफाई करना, मदर नेम, फिर से मदर नेम वेरीफाई करना है, date of birth, date of birth verify करना है। आप यहाँ पे आपको मैट्रिक का डिटेल डालना है कि आप मैट्रिक किस बोर्ड से पास किए थे। जैसे आप झारखंड में पढ़ते हैं तो जैक बोर्ड से किए होंगे तो जैक आपको सेलेक्ट करना है, CBSE में होंगे तो CBSE select करना है। तो उसके अनुसार आपको यहाँ से अपना जो भी बोर्ड होगा आपका जैक मतलब मैट्रिक का, उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको <clears throat> ध्यान से भरना है। यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर डालना है जो भी आपको मैट्रिक का सर्टिफिकेट में होगा। तो बहुत बार क्या होता है कि हम जब रोल नंबर डालते हैं तो वो आगे बढ़ने नहीं देता, मतलब लिखता है ऑलरेडी एग्जिस्टेड या ऑलरेडी मैच्ड, ऐसे कुछ लिख देता है और आपको आगे नहीं बढ़ने देता। तो उस केस में आपको क्या करना है, यहाँ पे आप जहाँ पे मैं अपना माउस दिखा रहा हूँ, पहले आपको अपना रोल कोड डालना है, उसके बाद डैश डालना है, उसके बाद अपना रोल नंबर डालना है। अगर आपको रोल नंबर डाल के आगे नहीं बढ़ने दे रहा तब आपको ये चीज़ करना है, पहले रोल कोड उसके बाद रोल नंबर डाल के आगे बढ़ना है। फिर सेम चीज़ आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद आप किस वर्ष पास किए थे वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना, फिर उसको कंफर्म करना है। आपका मेल या फीमेल क्या है या ट्रांसजेंडर है वो चीज़ आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, दोनों में सेम। उसके बाद आपका लास्ट एजुकेशन मतलब आपको हायर क्वालिफिकेशन क्या है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अगर आप मैट्रिक के बाद नहीं पढ़े हैं तो आपको सिर्फ मैट्रिक सेलेक्ट करना है। अगर 12th पढ़ चुके हैं तो ये ग्रेजुएशन हो चुका है तो ग्रेजुएशन, तो उस अनुसार से यहाँ पे आपको अपना हायर एजुकेशन। उसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है, फिर से आपको मोबाइल नंबर डालना अपना, और यहाँ पे ईमेल आईडी और ईमेल आईडी याद रखिए ये सब अपना चीज़ ही डालें, पापा का मोबाइल नंबर, भाई का मोबाइल नंबर ऐसे नहीं डालें, जो आपका अपना पर्सनल होगा वही डालें, क्योंकि बहुत बार OTP से आपको वेरीफाई करना रहता है, उस टाइम आपको दिक्कत होगा अगर आप दूसरा का नंबर डालते हैं तो। उसके बाद आपका परमानेंट एड्रेस का मतलब जो स्टेट है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट करने के बाद यहाँ पे आपको सेव करना है। सेव करने के बाद आपको क्या होगा कि दो OTP आएंगे मोबाइल में और ईमेल में, तो ईमेल वाला OTP email में डालना है और मोबाइल वाला मोबाइल में डालकर आपको वेरीफाई कर देना। वेरीफाई करते हैं आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। फिर आपको यूज़र आईडी पासवर्ड जैसे मिल जाएगा तो आपको यहाँ पे होम पेज में आके और यहाँ पे आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड सेलेक्ट करके भर लेना है। मैं अपने सारे दोस्तों का फॉर्म मैं ही फिल करता हूँ, इसलिए उनका सारा आईडी पासवर्ड यहाँ पे सेव है। तो आपको जैसा रहे उसके अनुसार यहाँ पे फिल कर लेना है। मैं यहाँ पर किसी एक दोस्त का फिल कर लेता हूँ यहाँ पे, जिसका फॉर्म अभी हमको मेरे को भरना है। तो मैं यहाँ पे अभी लॉगिन करता हूँ भर के। अब यहाँ पे अब मैं अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड जो भी है इसका यूज़र नेम डाल लिया हूँ। अब यहाँ पे आपको ये जो कैप्चा दिख रहा है वो आपको फिल कर देना है। कैपिटल रहे तो कैपिटल में लिखना है, स्मॉल रहे तो स्मॉल में लिखना है, मिक्स नहीं कीजिएगा, उल्टा सीधा डालिएगा, लॉगिन नहीं करने देगा। अब देख सकते हैं मैं यहाँ लॉगिन कर चुका हूँ। उसके बाद आपको देखना है कि आप जिसको मतलब फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हो वो कहाँ पे है। तो देख सकते हैं अभी GD constable वाला सबसे ऊपर में है। उसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई here में क्लिक करना है। उसके बाद आपको सारा डिटेल ऐसे तो मिलाना नहीं पड़ता क्योंकि जो आप फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करते हैं ये ऑटोमेटिक वहीं से फिल आता है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको अपने से भरने पड़ते हैं। जैसे 14 नंबर पॉइंट में आप देख सकते हैं यहाँ पे पूछ रहा है कि आप आर्मी फोर्स में पहले से थे या एक्स आर्मी थे, तो यहाँ अगर येस होंगे तो येस करना है। येस करने के बाद आपको यहाँ पे अपना सारा डिटेल, डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या क्या था वो सारा चीज़ फिल करना है। तो मेरे केस में ऐसा कुछ नहीं है तो मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। उसके बाद फिर आपको नीचे आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन ले पूछा, मतलब कुछ किसी किसी कैटेगरी में कि एज का रिलैक्सेशन मिलता है। जैसे अभी अपर लिमिट इसका 23 था, तो जिसका एज रिलैक्सेशन में आएगा उनको और भी ज़्यादा 1 साल 2 साल का मिल सकता है। अगर आप आते हैं तो यहाँ पे येस करना है और आपको नहीं चाहिए तो यहाँ पे सिंपली नो कर देना है। उसके बाद अगर आपके पास NCC का सर्टिफिकेट है तो आपको येस करना है और यहाँ पे कौन से कैटेगरी का आपका सर्टिफिकेट है वो सेलेक्ट करना है। जैसे मैं दिखाता हूँ आपको, मान के चलिए है मेरे पास, यहाँ पे सेलेक्ट करके जो भी सर्टिफिकेट आपका होगा उसको सेलेक्ट करना है और फिर दूसरा बार में भी वही वेरीफाई करना है। लेकिन मेरे केस में नहीं तो मैं यहाँ पे नो कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आ गया आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा वो कहाँ होगा, तो मैं यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर में आ लेता हूँ और अपना सेलेक्ट कर लेता हूँ नियरेस्ट एग्जामिनेशन सेंटर। आपको अपना नियरेस्ट वाला ही सेलेक्ट करना है, जनरली वहीं पे देता है। तो जो मेरा नियरेस्ट पड़ता है मैं यहाँ से फटाफट सेलेक्ट कर लेता हूँ।
उसके बाद आपको यहाँ पे स्टेट ऑफ डोमिसाइल, मतलब जिस स्टेट में आप रहते हैं, मतलब जहाँ पे आपको मतलब परमानेंट एड्रेस है वो वाला पे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे हम लोग जिस स्टेट में रहते हैं उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद जो आपका डिस्ट्रिक्ट होगा उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना, जैसे यहाँ पे 20 नंबर में आप देख सकते हैं, have you migrated from the state और union territory of your origin to the another, मतलब क्या आप अपने स्टेट या यूनियन टेरिटरी से किसी और मतलब जगह पे या ट्रांसफ़र हो चुके हैं या आप वहाँ पे शिफ्ट हो गए, अगर आप हैं तो येस करना है और नहीं तो आपको नहीं करना है। अगर आप होंगे येस तो आपको येस करना है। उसके बाद यहाँ पे अगर उस स्टेट का आप बेनिफिट लेना चाहते हैं तो येस करके, उसके बाद यहाँ पे जो उसका ओरिजिन का सर्टिफिकेट होगा या जो भी चीज़ होगा उस चीज़ को आपको यहाँ पे जैसे सेलेक्ट करना है। मैं दिखा देता हूँ आप किस स्टेट में गए हैं उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। मान के चलिए, मान गुजरात, बस आपको समझा रहा हूँ, गुजरात चले गए तो गुजरात सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ से आपको फिर से गुजरात सेलेक्ट कर लेना है। कहाँ पे गया गुजरात? हाँ गुजरात। अब यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। तो गुजरात में मान के चलिए आप गांधीनगर में गए हैं तो यहाँ पे आपको जिस भी स्टेट में मान के चलिए अहमदाबाद, तो इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पे। लेकिन मेरे केस में अभी मैं उसी स्टेट में हूँ जहाँ मैं रह रहा हूँ, तो यहाँ पे नो कर देना। उसके बाद ये सारे ऑप्शन अब ऑटोमेटिकली डिसेबल हो जाएंगे। उसके बाद आप आ गया यहाँ पे प्रेफरेंस का बारी। अब आपको यहाँ पे प्रेफरेंस देना है कि पोस्ट का प्रेफरेंस आपको देना है, तो आपको उसके लिए वो पूरा पढ़ लेना पड़ेगा और आपको जिस जिस पोस्ट में प्रेफरेंस चाहिए उसके अनुसार यहाँ पे पोस्ट फिल करना पड़ेगा। आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं सारे पोस्ट के लिए यहाँ पे A B C D करके यहाँ पे दिया है, इसी के अकॉर्डिंग आपको फिल करना है। तो इसको भरने से पहले आप थोड़ा सा यहाँ पे सरकारी रिजल्ट में वापस आके और यहाँ पे डिटेल में भर लें, पढ़ लें। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आपको कौन सा पोस्ट चाहिए, जैसे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट देख सकते हैं यहाँ पे, ये फीमेल के लिए है, इधर मेल के लिए। अगर आप मेल है तो आपको ये वाला लाइन देखना है कि आपको किस किस में अप्लाई करना है। तो यहाँ पे जनरली वही अप्लाई करते हैं जिसमें ज़्यादा नंबर ऑफ पोस्ट हो, जैसे BSF है, CRPF है, तो इसी के अकॉर्डिंग आपको अपना प्रेफरेंस यहाँ पे डाल देना है। तो मैं भी उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जिसमें ज़्यादा है उसी का प्रेफरेंस डाल देता हूँ। जो आप ऊपर डालें वही चीज़ को सेम नीचे डालना है, वेरीफाई करना है कि आपका कहीं उल्टा सीधा तो आप नहीं डाल दिए। और उसके बाद आपको यहाँ पे अपना हाईएस्ट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करना है जो भी आपका हो। तो मेरे केस में जो है मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको मतलब डिटेल ऑफ क्वालिफिकेशन एजुकेशन, यहाँ पर आपका अगर 10th में है या फिर मतलब कोई अलग तरह का सर्टिफिकेट है जो 10th के इक्विवेलेंट है तो आपको सेलेक्ट करना है। तो मेरे केस में 10th है तो 10th कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पास वाला सेलेक्ट करना है, पास है यहाँ पे प्रेजेंस में है। उसके बाद ये ऑटोमेटिकली सेलेक्ट होता है, देखिए roll code roll number automatically. अब यहाँ पे आपका जितना परसेंटेज हो वो आपको फिल कर लेना है। तो मैं देख के फिल कर लेता हूँ मेरा क्या है सर्टिफिकेट में।
तो मैंने अपना यहाँ परसेंटेज देख के डाल लिया है। उसके बाद यहाँ पे ये जो ऑप्शन रहता है <clears throat> इसमें रहता है कि क्या आप अपना इन्फॉर्मेशन है जो शेयर करना चाहते हैं ताकि बाद में अगर कभी जरूरी पड़े तो वो आपको कर सकता है। अगर आपको मर्जी है कि आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर हो तो येस करना है, नहीं तो नहीं करना है। इस केस में मैं येस कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो डालना है, यहाँ पे आपको सिग्नेचर डालना है। तो फोटो देख सकते हैं 27 जुलाई 2022 के बाद का होना चाहिए और यहाँ पे पूरा डिटेल दिया हुआ रहता है कि कैसे कैसे क्या करना है। और whether the photograph has taken after इतना, अगर हाँ है तो येस करें, ना है तो ना। तो मेरे केस में येस है, मैं येस कर लेता हूँ। अब इसमें बाद आता है फ़ोटो अपलोड करने का। अभी मैं डेमो दिखा रहा हूँ आपको, अभी ये ओरिजिनल फ़ोटो यहाँ पे नहीं अपलोड कर रहा हूँ मैं। तो चलिए मान के चलिए मैं मतलब अपना ही फ़ोटो यहाँ पे दे रहा हूँ। तो देख सकते हैं इसका साइज़ बड़ा हो जा रहा है। अभी साइज़ कैसे कम करते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगा। यहाँ पे ये देख सकते हैं यहाँ भी साइज़ का पंखा हो गया। तो अभी इसमें क्या करना है, आपको मिनिमाइज करना है, फिर आपका जहाँ पे डॉक्यूमेंट्स है वहाँ पे चले जाना है। उसके बाद आपको अपना फ़ोटो खोल लेना है, जो भी फ़ोटो हो आपका, मतलब जिसको आप अपलोड करना चाहते हो फॉर्म में। खुल जा भाई, ये देखिए यार इसमें सेलेक्ट हो गया, तुम देख सकते हैं ये फोटो खुल चुका है। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जैसे फोटो खुल जाए तो इसको फोटो को और छोटा कर लेना है व्यू आइकन। उसके बाद यहाँ पे एक बार क्लिक कर लेना है ताकि ये सारा चीज़ हट जाए। उसके बाद आपको अपना विंडोज बटन या यहाँ पे दबा के और अपना snipping tool SNIP snipping tool खोलना है, जो देखिए खुल गया यहाँ पे। उसके बाद ये न्यू में दबाना है। न्यू में दबाने के बाद आपको जितना भी आपको फोटो चाहिए वहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इसको सेव कर लेना है। ये बहुत ही ईजिएस्ट वे है जिसमें आप एकदम आसानी से अपना फ़ोटो का साइज़ कम कर सकते हैं। अब फिर आपको जहाँ भी इसको सेव करना है वहाँ पे आपको सेव कर देना है। तो मैं नाम रख लेता हूँ इसका फ़ोटो, और यहाँ पे आपको JPG में सेव करना है। यहाँ ध्यान दें JPG यहाँ सेव करना है आपको, PNG में अपलोड नहीं लेता है। उसके बाद यहाँ पे सेव करना है, ये हो गया। अब उसके बाद चलते हैं सिग्नेचर में। अब एक बार साइज हम लोग देख लेते हैं चेंज हुआ या नहीं। देख सकते हैं इसका 72 KB था पहले, अभी 24 KB आ गया है, मतलब <clears throat> अब ये आराम से अपलोड ले लेगा। अब हम लोग सिग्नेचर देखते हैं, ये 57 KB। पहले एक बार सिग्नेचर खोल लेते हैं। फिर से आपको सिग्नेचर अगर बड़ा छोटा, जैसे मान के चलिए इतना बड़ा मैं आप एक बार स्निपिंग किए और ज़्यादा आ रहा है तो फिर से उसको यहाँ पे साइज को छोटा कर ले, मतलब आपको जैसा साइज है उसके अनुसार इसको बड़ा छोटा करके आपको स्निपिंग करना है। तभी मान के चलिए मैं इतना में कर रहा हूँ, ओ सॉरी। उसके बाद एक बार यहाँ पे बीच में क्लिक करना है ताकि वो गायब हो जाए। उसके बाद फिर से आपको अपना स्निपिंग टूल में वापस आना है, न्यू में क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको अपना जितना भी एरिया चाहिए उसको ड्रैग कर लेना है इसमें। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करना है।
सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप सिग्नेचर या जो भी आपको मन है लिख दें और यहाँ पे JPG में ही सेव करें। उसके बाद सेव करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं, चूज करके देखते हैं क्या ये काम कर रहा है या नहीं। फोटो अपलोड हो गया। यहाँ पे sign, file should be between, लगता है फोटो का साइज कुछ ज़्यादा ही छोटा हो गया, एक बार चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं ये 7 KB हो गया, जो कि आपका फोटो का साइज आप देख सकते हैं 10 से 20 के बीच में होता है। अब देखिए, अब आपका मान के चलिए फोटो तो छोटा साइज में हो गया। अब इसको क्या करना है, आपको डिलीट कर दीजिए जो भी स्निपिंग की है। उसके बाद यहाँ पे जब आप ये जो आपका फोटो खुला हुआ है इसको थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए यहाँ से, ताकि आपका साइज बढ़ जाए। बढ़ गया। अब इसको यहाँ पे काट देना है और वापस आ जाना अपना फोटो में। उसके बाद यहाँ फिर से न्यू लेना है। उसके बाद यहाँ पे ये कर लेना आपको और यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करना है। इससे इसका आपको नाम दे देना है कुछ, जैसे मैं रख लेता हूँ और सेव कर लेना, JPG में सेव करना है, ये बात आप ध्यान में रखिए, JPG में। उसके बाद यहाँ चूज करें और फिर से यहाँ पे जाके देखें तो देख सकते हैं इस बार फाइल साइज ठीक हो गया है। तो यहाँ पे सारा ले लिया। अब मैं जो इनका रियल डिटेल है, जिनका मैं फॉर्म भर रहा हूँ, उनका डायरेक्टली इनका जो भी डिटेल है वो मतलब अपलोड कर देता हूँ। और उसके बाद आपको पेज में आगे यहाँ फोटो करने के बाद आपको यहाँ पे एग्री पे क्लिक करना है और यहाँ पे ये आपका जो कैप्चा होगा उसको डाल लेना है। तो मैं फटाफट उनका फ़ोटो अपलोड कर लेता हूँ। तो मैंने उनका फ़ोटो अपलोड कर दिया है। अब यहाँ पे आपको जो कैप्चा दिख रहा है उसको सही सही भरना है और यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है। जैसे एक बार प्रीव्यू पे क्लिक कीजिएगा तो आपको पूरा डिटेल आपका मिला लेना है कि सारा चीज़ सही है कि नहीं। ये सब चीज़ें आराम से करें, क्योंकि कोई चीज़ अगर मिस्टेक से गलत रह गया तो फिर बाद में आपको प्रॉब्लम कर सकता है। इसलिए पूरा डिटेल को आराम से नीचे धीरे धीरे करके आपको मिला लेना है सारा चीज़, ताकि आपका कोई भी छूट या पोस्ट प्रेफरेंस ये सब कुछ भी गलत ना रहे। और आपको आराम से नीचे जाने के बाद यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करना है। मैंने अभी सारा डिटेल को ब्लर कर दिया है, तो यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक करना है और यहाँ पे येस करना है। उसके बाद जैसे ये फीमेल के लिए जो भी फॉर्म है ये SSC का GD constable का, ये फ्री है तो ये डायरेक्टली हो गया। अगर आप मेल रहते तो यहाँ पे आपको पेमेंट का पेज आता और वहाँ पे आपको 100 रुपये का पेमेंट करना पड़ता। तो ये फीमेल में फ्री है तो ये डायरेक्टली हो गया। अब यहाँ पे पेमेंट नहीं करना पड़ेगा आपको। जैसे मान के चलिए मेल में है आपका, वहाँ पे पेमेंट नहीं कर पाए तो आपको फिर से यहाँ पे पेमेंट में दबाना है। अब देखिए ये फीमेल का है तो ऑलरेडी पेड है। यहाँ जैसे दबाते हैं उसके बाद आपको एक पेज आता है जिसमें आपको 100 रुपीज़ का पे करना रहता है। तो आप अपना फ़ोन पे, गूगल पे जिसके थ्रू चाहे पे कर दीजिएगा। उसके बाद आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा। और ये फॉर्म एक्सेप्ट हुआ कि नहीं ये तुरंत, पहले तो तुरंत पता चल जाता है, अब थोड़ा सा टाइम लगता है। आप देख सकते हैं सारा चीज़ आपका हो चुका है, लेकिन अभी तक पूरा वेरीफाई नहीं हुआ, तो कुछ टाइम के बाद ये आपका फॉर्म कम्प्लीटली भरा जाएगा। तो ये वीडियो नया कैटेगरी का है, इस तरह का वीडियो आपको आते रहेंगे। हर फॉर्म में कैसे आपको भरना है, क्या करना है, मैं अलग अलग फॉर्म के लिए अलग अलग वीडियो लाते रहूँगा ताकि आपको जो भी है सब हेल्प मिले और आपको फॉर्म भरने में जो दिक्कत होती है वो ना हो। तो इस वीडियो में इतना ही था। और अगर आपको लगता है कि ये जो वीडियो मैं डाल रहा हूँ यूट्यूब में ये सही में आपके लिए फ़ायदेमंद है और आपको हेल्प कर रहा है तो मेरे Channel को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले वीडियो बनाने में और हम इस तरह का वीडियो लाते रहें अपने Channel पर। तो वीडियो देखने के लिए बहुत ही धन्यवाद और अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।